जिन्हें अक्सर शिवाजी के नाम से जाना जाता है, का जन्म 19 फरवरी 1630 को आज के पुणे के पास शिवनेरी पहाड़ी किले में हुआ था। वे एक मजबूत प्रशासनिक पृष्ठभूमि वाले परिवार से थे। उनके पिता शाहजी भोंसले ने बीजापुर सल्तनत के एक प्रतिष्ठित सेनापति के रूप में काम किया, जबकि उनकी मां जीजाबाई बहुत धार्मिक थीं। शिवाजी महाराज ने भारत में विशाल मराठा साम्राज्य की स्थापना की और उन्हें सत्रहवीं शताब्दी के सबसे साहसी शासकों में से एक के रूप में याद किया जाता है। छत्रपति शिवाजी महाराज ने भारत में मराठा साम्राज्य की स्थापना की। इस साम्राज्य की नींव धार्मिक सद्भाव को अपनाने और ब्राह्मणों, मराठों और प्रभुओं को डोट एकजुट करने पर आधारित थी। उल्लेखनीय नेताओं के वंश से आने वाले शिवाजी महाराज ने बहुत साहस दिखाया। उन्होंने भारत को एकजुट करने के लिए कई लड़ाइयाँ लड़ी। उनके काल में भारत खंडित था, उत्तर में मुगलों का शासन था और दक्षिण में बीजापुर और गोलकुंडा के मुस्लिम सुल्तानों का प्रभुत्व था। शिवाजी महाराज की पैतृक भूमि बीजापुर के सुल्तानों के अधीन दक्कन क्षेत्र में थी। मुस्लिम शासकों के अत्याचारों और हिंदुओं को होने वाली कठिनाइयों से परेशान होकर 16 वर्ष की आयु में ही शिवाजी ने हिंदू समुदाय को आज़ाद कराने का संकल्प ले लिया था। यह प्रतिबद्धता उन्हें जीवन भर प्रेरित करती रही। शिवाजी महाराज जन्म तिथि। छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म 19 फरवरी 1630 को हुआ था। सरल शब्दों में कहें तो उनका जन्मदिन 19 फरवरी को होता है और उनका जन्म वर्ष 1630 में हुआ था। छत्रपति शिवाजी महाराज जीवन साथी और बच्चे। शिवाजी महाराज ने कई बार विवाह किया। उनकी कुल आठ पत्नियां थीं। उनकी पहली पत्नी साईबाई थी, जिन्हें निम्बालकर के नाम से भी जाना जाता है। बहुत से लोग नहीं जानते कि शिवाजी महाराज की इतनी सारी पत्नियां थीं। उनकी अन्य पत्नियों में सोयराबाई, मोहिते, पुतलाबाई, पालकर, सकरवरबी गायकवाड़, संगुनाबाई और काशीबाई जाधव शामिल थीं। साईबाई ने उनके बेटे संभाजी और तीन बेटियों को जन्म दिया। सोराबाई से उन्हें राजाराम नाम का एक बेटा और दीपाबाई नाम की एक बेटी हुई। सगुनाबाई से उन्हें राजकुंवरबाई और सकरवरबाई से कमलाबाई भी हुई। 1659 में उनकी पहली पत्नी साईबाई की लंबी बीमारी से जूझने के बाद दुखद रूप से युवावस्था में ही मृत्यु हो गई। शिवाजी महाराज की मृत्यु कैसे हुई? शिवाजी महाराज की मृत्यु का असली कारण अभी भी रहस्य बना हुआ है।
ऐसा कहा जाता है कि उनका निधन हनुमान जयंती के आसपास हुआ था। कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि गंभीर बीमारी के कारण उनकी मृत्यु हुई। ऐसी किंवदंतियां भी हैं जो बताती हैं कि उनकी दूसरी पत्नी सोराबाई ने उन्हें जहर देकर यह सुनिश्चित किया होगा कि उनका छोटा बेटा राजाराम राजगद्दी का उत्तराधिकारी बने। Chhatarapati Shiva Ji Maharaj का उदय 1500 के दशक में दिल्ली में मुगल साम्राज्य ने भारत के दक्कन क्षेत्र पर शासन करना शुरू कर दिया। मराठा के पड़ोसी ऊपरी इलाके मुगलों के सहयोगी आदिलशाही सल्तनत के नियंत्रण में आ गए। भोंसले वंश के शाहजी भोंसले यहाँ के नेता थे। आखिरकार उन्होंने मुगलों का विरोध किया, किले बनाए और उनके खिलाफ हमले शुरू किए। हालांकि बीजापुर शासकों द्वारा समर्थित होने के बावजूद उन्हें बहुत सफलता नहीं मिली। नतीजतन वह अपनी पत्नी जीजाबाई और बेटे शिवाजी के साथ अक्सर घूमते रहे। शिवाजी की चुनौतीपूर्ण परवरिश ने उनकी भविष्य की नेतृत्व क्षमताओं को आकार दिया। 16 साल की उम्र में शिवाजी ने अपने पिता के मिशन को आगे बढ़ाते हुए योद्धाओं के एक समूह का नेतृत्व किया। 1647 में उन्होंने पूना पर कब्जा कर लिया, जिसके कारण बीजापुर के साथ संघर्ष हुआ। इसके बाद उन्होंने पुरंदरा, कोंढाणा, चाकन, सूपा, बारामती और इंद्रपुरी के किलों पर कब्जा कर लिया। प्राप्त संसाधनों ने उन्हें रायगढ़ में एक केंद्रीय किला स्थापित करने में सहायता की। शिवाजी को स्थानीय परिदृश्य के अनुरूप सैन्य रणनीतियों को विकसित करने के लिए जाना जाता है। उनके गुरिल्ला युद्ध दृष्टिकोण ने तेजी से किले पर विजय प्राप्त करने और अपने क्षेत्र का विस्तार करने में सक्षम बनाया। हालांकि बीजापुर के शासकों ने शिवाजी की प्रगति को देखा और 1648 में शाहजी को हिरासत में ले लिया। एक साल बाद आज़ादी मिलने के बाद शिवाजी ने अपनी सैन्य गतिविधियों को कुछ समय के लिए कम कर दिया और इस क्षेत्र पर अपनी पकड़ मजबूत करने पर ध्यान केंद्रित किया। 1656 तक उन्होंने अपने अभियान फिर से शुरू कर दिए और महाबलेश्वर के पास जावली घाटी पर कब्जा कर लिया। उन्होंने बीजापुर सल्तनत से जुड़े कई प्रभावशाली परिवारों को भी अपने अधीन कर लिया। संक्षेप में कहें तो शिवाजी को पड़ोसी क्षेत्रों से लगातार चुनौतियों का सामना करना पड़ा, लेकिन वे मराठा साम्राज्य का निर्माण करने में सफल रहे। भारत के सबसे महान राजाओं में से एक के रूप में उनकी विरासत आज भी कायम है।
Chhatarapati Shiva Ji Maharaj एक सम्मानित ऐतिहासिक व्यक्ति हैं और उनके विचारों और कार्यों ने भारतीय इतिहास पर एक अमिट छाप छोड़ी है। हालांकि यह उल्लेख करना आवश्यक है कि शिवाजी महाराज के सटीक उद्धरणों को समय बीतने के कारण सत्यापित करना चुनौतीपूर्ण हो सकता है और उनके लिए जिम्मेदार कई उद्धरण सदियों से संक्षिप्त या संक्षिप्त किए गए हो सकते हैं। यहाँ Chhatarapati Shiva Ji Maharaj से जुड़े या उनसे जुड़े कुछ उद्धरण और कहावतें दी गई हैं। स्वतंत्रता एक वरदान है जिसे पाने का अधिकार हर किसी को है। अपना सिर कभी मत झुकाओ, उसे हमेशा ऊंचा रखो। भले ही हर किसी के हाथ में तलवार हो, लेकिन सरकार की स्थापना इच्छा शक्ति से ही होती है। दुश्मन को कमजोर मत समझो, फिर उसे बहुत शक्तिशाली समझकर इतना मत डरो। प्रजा का कल्याण ही राजा का अंतिम लक्ष्य है। किला राजा के लिए अंतिम सुरक्षा का स्थान है। सिंहासन सोने और रत्नों से बनी कोई चमकती हुई वस्तु नहीं है। यह वास्तविक न्याय का आसन है। मेरी मां ने मुझसे कहा था कि मैं हर किसी के दिल में एक किला बनाऊं। हमेशा तैयार रहो, क्योंकि आप नहीं जानते कि आपका समय कब आएगा। वास्तव में इस्लाम और हिंदू धर्म विरोधाभास के शब्द हैं। इनका उपयोग सच्चे दिव्य चित्रकार द्वारा रंगों को मिलाने और रूपरेखाओं को भरने के लिए किया जाता है। यदि यह मस्जिद है तो प्रार्थना के लिए आह्वान केवल उसी की याद में किया जाता है। यदि यह मंदिर है तो घंटियां केवल उसी की लालसा में बजाई जाती हैं।